Hello everyone, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Online GKGS Classes में आज की Class में जो है हम लोग Now the Lips are Falling Fast जो Class 12th English poetry section का तीसरा चिप्टर है उसका हम लोग subjective question answer करेंगे और आपकी अपनी भासा में करेंगे ठीक है? तो Now the Lips are Falling Fast के राइटर के नाम सब कोई जानता है डबलू एच ओडिन लेकिन हम लोग आज की Class में subjective question को करेंगे जैसे पहला question है What does the mean when he say Now the Lips are Falling Fast? यानि कि जो लेखक कह रहे हैं Now the Lips are Falling Fast उसका मतलब क्या है? ये बताईए What does the mean? यानि कि क्या मतलब है when he say लेखक ने कहा Now the Lips are Falling Fast यानि कि अब पत्ते तेजी से गिर रहे हैं ये कर लेखक के कहे के मतलब का है? ये बताईए देखे एंसर The Poet means that the leaves of the branches of the tree are Falling यहां तक पहले समझते हैं Poet का कहने का मतलब है कि leaves of the branches of the tree are Falling यानि कि पेर के जो साखाएं हैं, branches हैं उससे पत्तियां यानि कि पत्ते जो है Falling गिर रहे हैं लेखक के कहने का मतलब है कि पेर की साखाओं से पत्ते जो हैं गिर रहे हैं Falling हो रहे हैं And the tree are becoming और पेर जो है पेर becoming leafless और पेर जो है पत्ते रहीत हो रहे हैं यानि कि बिना पत्ता के जो हैं हो रहे हैं पेर ठीक है? फिर से एक बार समझे तनी The poet mean that the leaf of the branches of the tree are falling यानि कि पेर की साखाओं से पत्ते जो हैं गिर रहे हैं And the tree are becoming leafless और पेर जो हैं पत्ते रहीत हो रहे हैं यानि कि उन से पत्ते बिना पत्ता के पेर जो हैं हो रहा है And it also meant by a person who slowly goes to it, death and at last in grave इसका मतलब है कि इसका एक और मतलब है यानि कि Now the leaves are falling fast का कहने का poet का एक और मतलब है It is also meant by a person यानि कि एक व्यक्ती जो धीरे धीरे slowly goes to death जो धीरे धीरे अपनी मृत्यू की ओर जाता है At last in a grave धीरे धीरे मृत्यू की ओर जाता है अपनी कबर की तरफ लास्ट समय में जो है वो अपनी कबर की ओर चला जाता है यही लेखक जो है कहना चाहता था Now the leaves are falling fast के माध्यम से आपका question समझ में बड़ी असानी से आगया होगा कि लेखक Now the leaves are falling fast के कहने का मतलब क्या था Now the leaves are falling fast के कहने का मतलब था कि पेर की साखाओं से पत्तियां गिर रही है और इसका दूसरा मतलब यह था कि एक व्यक्ति जो धीरे-धीरे अपनी मृत्यू के आखरी च्छनों में जाता है और उसके बाद वो जो है कबर में चला जाता है Second है What are the words in the second stanza suggest death and the effect of death on the human body Body simple question है What are the words in the second stanza Stanza means होता है स्लोक यानि कविता के दूसरे स्लोक में वो कौन सा सब्द है Words है जिसने suggest किया है death यानि मृत्यू The effect of death on the human body और मानों सरीर के उपर मृत्यू का क्या प्रभाव परता है यह स्लोक दूसरे स्लोक में कौन सा ऐसा सब्द कहता है फिर से question की बात करें तो दूसरे स्लोक में ऐसा कौन सा सब्द है जो मृत्यू और मानों जीवन पर प्रभावित मृत्यू के प्रभाव को बताता है तो देखे In the second stanza the following are the words that suggest death and the effect of the death on the human body यह पूरा जो है हमने question को उतार दिया है अब लिखा है whispering nervous pluck and freeze यानि कि यह क्या बोलते हैं कि दूसरे स्लोक में जो है वो एक दो ऐसे सब्द हैं जो मृत्यू और मानों जीवन पर मृत्यू के क्या प्रभाव परते हैं उसको प्रभावित करने वाले दो निमने लिखित सब्द हैं एक है pluck, pluck means होता है साहस and second है freeze मतलब की जमाना तो साहस अगर आपके अंदर नहीं है जादा दिन जीने की और आप जो है जवाने की बातों को सुनते हैं तो जादा दिन तक नहीं जी पाएंगे यह second slogan यानि कि second stanza में जो है कहा गया है now the lips are falling fast poem में ठीक है अब जो है तीसरा how do we complete our last journey to the grabs यानि कि हम लोगों की अंतिम्यात्रा कैसे पूरी होती है जब एक आदमी की मिर्त्यू हो जाती है तो उसके the dead body, उसके last के पीछे जो है सौग विक्ती जो है पीछे-पीछे चलते हैं उसको last को जो है अपने कंधे के उपर carry करके carry मतलब के उठा कर और लगभग सौग वादमी जो है उसके पीछे-पीछे चलते हैं wooden coffin यानि कि जिसको मंजिल बोलते हैं the grabs is our last journey उसके मृत्तिव हो जाती है तो उसके जो wooden coffin जो last होता है जो बक्सा में भडल जाता है उसके पीछे जो है सौग विक्ती पीछे-पीछे जाते हैं उसके कबर तक और इस प्रकार जो है उस विक्ती के अंतिम्यात्रा जो है पूरी होती है fourth number है what do trolls do in the leafless wood यानि जो पत्ते रहित जो लक्रियां होती है यानि कि वैसी लक्रियां जिसमें पत्ते नहीं होते हैं उसमें trolls जो है क्या करते हैं? तो यहाँ पे देखे trolls run in search of their food in the leafless would they search for food to leave? आप बच्पन में परहे होंगे कि जिसमें हरा भडा पत्ता रहता है उ जो है अपना भोजन पेर खुद बना लेता है लेकिन जिसमें पत्ता नहीं रहेगा उ कोई से बनाएगा वही इस question में भी पुछा है कि जिसमें जिस लक्रियां में पत्ते नहीं हैं उसमें trolls क्या करते हैं? तो trolls run in search of their food तो trolls जो है भोजन की तलास में दौरते रहतے हैं कौन सा? तो leafless लक्रि में leafless wood में मतलब कि पत्ते रहित लक्रि में they search for the food to live और उवजन आपने भोजन की तलास करते रहते हैं जिन्दा रहने के लिए trolls क्या करते हैं? तो ट्रॉल्स जो है अपने भोजन की तलास के लिए जो है सर्च करते रहते हैं, दौरते रहते हैं कि भोजन हमको मिले क्योंकि उसको जिन्दा रहना है यानि कि ट्रैबलर्स कौन है? यातरी कौन है? और उसको जो है क्या आसिरवाद मिला है? ने, तो यहाँ पेंसर कहता है, ओल्ड पोर्सन आर दर ट्रैबलर्स, यानि कि जो बूढ़े विक्ती हैं, वो जो है यातरी हैं, और उनको जो है, उनके अंतिम समय के कौस्ट को सहने के लिए आसिरवाद दिया गया है, और लास्ट में वो अपने मिर्तिव को प्राप्त हो जा ऐसा ही उनको ब्लेसिंग दिया गया है, देखें यहाँ पे, who are the travelers, the old person are the travelers, यानि यातरी कौन है, तो बुढ़े विक्ती जो हैं, यातरी हैं, how will they be blessed, और उनको जो है, कैसे असिरवाद जो है, कैसे दिये गया है, तो उनको जो है, they are blessed, उनको जो है, their last distress, यानि कि अंतिम समय के cost को सहने, and that is it, और उनकी मिर्तिव को जो है, करने के लिए, उनको आशिरवाद दिया गया है, simple सी बात है, हम लोग इस प्रित्वी पे आए हैं, तो हम लोगों को भी जो है, अपने last के अंतिम दिनों को सहना है, और उसके बाद चले जाना है, and next है, which word in the first stanza, suggest object from nature, यानि की जो first stanza था, first जो slok था, पूरे now the lips are falling fast में जो है, five stanza है, पांच गो slok है, तब पहिला slok में, ऐसा कौन सा word है, जो nature को denote करता है, nature को suggest करता है, nature के बारे में बताता है, ठीक है, तो देखें यहाँ पे, nature's flower, यही ओ सब्द है, जो nature के बारे में बताता है, अगर यह भी हम लिखते, तो यह भी सही होता, लेकिन question से बाकी सब जो है, उतार दिये हैं, nurses flower लिखें उसके बाद, the word is the first stanza that suggests object from nature, it means a nurse, यानि कि nurses flower ही जो है, पहला slok में, ऐसा word है, जो पूरे प्रकृती को जो है, डिनोट करता है, ठीक है, next है, who are the whispering neighbors, whispering neighbors कौन होते हैं, who are the whispering neighbors, whispering neighbors कौन होते हैं, तो isn't or messenger of death are the whispering neighbors, whispering कहें के मतलब कि फुस फुसाने वाला परोसी कौन होता है, हैंकि नहीं, तो isn't or messenger of the death are the whispering neighbors, who come when a human body is dead, यहां पर कौन कह रहा है, कि जो परोसी हम लोगों के होते हैं, whispering neighbors से, फुस फुसाने वाले परोसी यहां पर कहने का मतलब है, जो आपके फेरा में रहते हैं, ठीक है, तो वो कौन हैं यहां पर, isn't or messenger of death are the whispering neighbors, जो death मतलब की मौत, और messenger मतलब की message पहुँचाने वाले isn't मतलब की किसी के आदमी होते हैं, तो मौत के जो फरिष्टे होते हैं, यहां पर यह कहने का मतलब होता है, कि मौत के जो फरिष्टे हैं, वही जो हैं हम लोगों के whispering neighbors हैं, who come when a human body is dead, और वो कब आते हैं तो हम लोगों की मृत्तिव हो जाती है, मानों सरीर की जब मृत्तिव हो जाती है, तो मौत के फरिष्टे आते हैं आत्माओं को ले जाने के लिए, and next question है, how does human life become miserable? मनुस्यों का जीवन जो है, कैसे कस्टदाई है? यानि मनुस्यों का जीवन कैसे कस्टदाई है? the suffering from disease and other problems है, तो आप जब एक मनुस्यों से रोगों से ग्रसित होता है, और उसके जीवन में problems होते हैं, make human life become miserable and unhappy, तो वो मनुस्यों से जो है, कस्ट में होता है, और वो जो है अपने आपको unhappy महसूस करता है, यानि कि दुखी महसूस करता है, how does human life become miserable? यानि कि एक मनुस्यों से अपने आपको कैसे कस्ट में समझता है, तो जब उसके पास जो है, बड़े रोगों से कोई ग्रसित होता है, suppose that आप अपने आपको दुखी कब समझते हैं, तो जब आपके पास कोई समस्यायों होती है, बहुत सारे रोग आपको घेरे हुए रहते हैं, तो आप अपने आपको जो है, दुखी समझते हैं, कस्ट दाई समझते हैं, ठिक है, आप ये एक question और है, जो आपके notes में मिल जाएंगे, notes के लिए जो है, आपको एक number है, जिस पे आपको first of all payment करना होता है, उसी पेज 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 के screenshot वाट्सप किया जाता है, उसके बाद आपको notes दिया जाता है, class 12, topper badge, English में आपको जोरा जाता है, WhatsApp paid group में, 9608339424, जो है ये number है, आप लोग interested हैं, तो जूर सकते हैं, नहीं interested हैं, छोर दिजेगा, वीडियो देखें, अच्छा लगा है, समझ में आया है, तो इसको share कीजे, इतना ही आपका काम है, वीडियो देखें, उसके लिए धन्यवाद,